जय हिंद, वंदे मातरम प्यारे साथियों, मैं हूं आपका दोस्त प्रिंस और आज के इस वीडियो में बात करने वाला हूं RPF Constable और एसआई की वैकेंसी के बारे में, जिसको लेकर एक चौंकाने वाले आंकड़े हमारे सामने आए हैं, जिसके बारे में हम बात करेंगे। तो वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको सारी चीज़ें बिल्कुल समझ में आ सके। तो दोस्तों आप सभी को बता दें कि RPF एसआई का दोस्तों यहाँ पर आरटीआई का रिप्लाई आ चुका है कि कितने नंबर ऑफ दोस्तों फॉर्म यहाँ पर फिलअप किए गए। जी हाँ, आप सभी को बता दें दोस्तों RPF एसआई में रिकॉर्ड तोड़ दोस्तों फॉर्म आए हैं। जी हाँ, रिकॉर्ड तोड़ चार सौ बावन वैकेंसी है और चार सौ बावन वैकेंसियों पर दोस्तों लगभग यहाँ पर पंद्रह लाख अड़तीस हजार समथिंग फॉर्म आए, fifteen lakh thirty eight thousand approx form आए और चार सौ बावन वैकेंसियों पर। अब आप खुद सोचिए चार सौ बावन वैकेंसी पर लगभग चौंतीस सौ, तीन हजार चार सौ लगभग एक सीट पर Comptision रहेगा।
सबसे पहले तो दोस्तों मैं बात करूंगा RPF Constable के बारे में कि कैसे आप तैयारी कर सकते हैं। RPF Constable प्लस एसआई दोनों के बारे में बात करूंगा। जैसे मैंने खुद तैयारी की थी, आपका भी दोस्तों ऐसे ही तैयारी कर सकते हो। देखो बहुत सारे यूट्यूब पर फर्जी तरीके से आप सभी को बताया जा रहा है कि आप ये पढ़ लो, वो पढ़ लो, ऐसे कर लो, वैसे कर लो, लेकिन मैं उस तरीके पे बात नहीं करूंगा। मैं जैसे मैंने खुद तैयारी की थी और मैंने खुद दोस्तों चार से पाँच एग्जाम क्वालिफाई किए हैं, ऐसे ही आपके लिए बता रहा हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अगर आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं तो और लोगों से अलग हटके आपको चलना पड़ेगा। जिस तरीके से और लोग तैयारी कर रहे हैं कि इस किताब से पढ़ लिया, उसका बैच ले लिया, इसका बैच ले लिया, तो ऐसे दोस्तों बहुत सारे बच्चे सिलेक्शन ले जाते हैं। मैं मना नहीं कर रहा हूँ, हो जाता है सिलेक्शन, लेकिन काफ़ी सारे बच्चे इससे बाहर हो जाते हैं। लेकिन उन बच्चों के लिए क्या जो कमजोर है, जिनका मैथ कमजोर है, जिनका रीजनिंग कमजोर है, जिनका जीके जीएस कमजोर है और जिनका दोस्तों यहाँ पर साइंस वगैरह जो जीके वगैरह होता है वो कमजोर है, वो क्या करें? तो उन लोगों के लिए दोस्तों मैं बता रहा हूँ ना, उनको क्या करना है, उनको कुछ नहीं करना है, मेरे खुद के हैंड राइटिंग नोट्स पढ़ने हैं। अगर मैंने, मैंने अगर आपको ये नोट्स पढ़ने को दे दिए, अगर आप इन क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं तो भाई डिट्टो क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएगा। अब ये नोट्स मिलेंगे कैसे वो समझ लीजिए। सबसे पहले करना कुछ नहीं, आपको नोट्स लेने के लिए व्हाट्सएप पे आना है, इस नंबर पे मैसेज करना है जो है six three nine six four five three five nine two. बस इस नंबर पे आप सभी को जो है मैसेज कर देना है हमारे, और ये आपको जो कंप्लीट नोट्स हैं वो आपको दोस्तों मिल जाएंगे, मेरे खुद के हैंड राइटिंग नोट्स हैं। और दोस्तों आप सभी को बता दूं कि पाँच सौ रुपये के नोट्स हैं, लेकिन आपको पाँच सौ रुपये पेमेंट नहीं करना है, मात्र 99 में ये पीडीएफ जो है, ये नोट्स जो है आप सभी को मिल जाएंगे। और ये जो RPF देख पा रहे हो ना, ये कंधों पर जो स्टार देख पा रहे हो, ये आपके कंधों पर भी लगेंगे अगर आप मेहनत करते हैं मेरे साथी। क्योंकि देखो वैकेंसी कम है तो मेहनत ज़्यादा करना पड़ेगा और काफ़ी ज़्यादा Comptision भी है इस, इस लाइन में। तो मैं आप सभी से इतना ही बोलूँगा कि अगर आपने दोस्तों यहाँ पर एग्जाम निकाल लिया, ये पीडीएफ एग्जाम निकालने के लिए ही बनाया गया है, तो भाई साहब फाइनल तक आप पहुंच पाएंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा फिजिकल टफ वगैरह होता है इसका फिजिकल, और इसका दोस्तों जो मेजरमेंट चेस्ट होता है वो बहुत ज़्यादा टफ होता है उन लोगों के लिए जो बेसिकली तैयारी नहीं कर रहे हैं। तो एक बार अगर आपने एग्जाम निकाल लिया तो दोस्तों आप फाइनल तक पहुंच जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। और इतना जरूर बोल रहा हूं कि अगर आप कहीं से भी पढ़ लेना, ये नोट्स इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हर बार दोस्तों आपको यहाँ से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। जब आपका एग्जाम होगा तब मैं ditto question same to same मिला के दिखा दूंगा कि हाँ देखो हमारी PDF से इतने क्वेश्चन पूछे गए, जिसको भी चाहिए वो ले सकता है। चलिए ये तो रही PDF को लेकर बात, इस नंबर पर मैसेज कर लेना, आपको कंप्लीट हमारे खुद के हैंड राइटिंग नोट्स मिल जाएंगे।
भाई साहब दिल दहलाने वाली दोस्तों न्यूज है, सभी बता रहा हूँ। मतलब अगर आप ये देखेंगे ना कि तैयारी कैसे करें, तो भाई साहब आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी कि कितना Comptision है। चार सौ बावन ओनली वैकेंसी और पंद्रह लाख अड़तीस हजार फॉर्म। सीट वही ले पाएगा जो दोस्तों दिन रात अपनी मेहनत से दोस्तों इतिहास लिखेगा। समझ रहे हो, चार सौ बावन वैकेंसी और पंद्रह लाख। अब देखो ये एक इस फॉर्म के लिए दोस्तों फीस भी लगी है, कोई ऐसे तो किसी ने भर नहीं दिया होगा। तो ये जो स्टूडेंट रहे होंगे ये वही स्टूडेंट रहे होंगे जिनको पेपर देने जाना है। मैं ये नहीं बोलता कि पंद्रह लाख के पंद्रह लाख ही पेपर देने जाएंगे, अप्रोक्स दस लाख भी अगर पेपर देने जा रहे हैं तो जब भी Comptision कम नहीं है, ठीक है। यहाँ पर तो दोस्तों तीन हजार प्लस चौंतीस सौ के आसपास Comptision लग रहा है और कुछ वैकेंसियों में पचास साठ सीट पर भी Comptision कितना हो जाता है, आप सभी समझदार हैं। SSC GD का भी डाटा आ चुका है, ठीक है, जिसमें बावन लाख के समथिंग फॉर्म फिलअप हुए हैं, लेकिन उसमें वैकेंसी तो अड़तीस उनतालीस लाख है, सॉरी अड़तीस उनतालीस हज़ार वैकेंसी है। तो ये दिखाई दे रहा है, एक आइडिया लग रहा है कि भाई साहब जिस हिसाब से फॉर्म भरे गए rpf एसआई में, उस हिसाब से Comptision भी दोस्तों बहुत ही ज़्यादा रहेगा। ये समझ लीजिए अगर वैकेंसी बढ़ती है तो, तो कुछ यहाँ पर आप सभी को जो है कट ऑफ कम देखने को मिल सकती है, वरना पिछली बार जब दो हज़ार मुझे याद है आज भी, लेकिन उस टाइम पे मेरी एज नहीं थी फॉर्म फिलअप करने की, उस टाइम तो मैं बच्चा, छोटा बच्चा हुआ करता था। दो हज़ार पंद्रह सोलह की बात है समथिंग, उस टाइम पे एक सौ बीस में से एक सौ बीस कट ऑफ भी गई थी rpf एसआई की। तो शायद इस बार भी दोस्तों मुझे लग रहा है कि एक सौ बीस में से एक सौ अठारह, एक सौ उन्नीस, एक सौ बीस तक भी कट ऑफ जा सकती है, जिस हिसाब से रिकॉर्ड तो फॉर्म ये भरे गए। क्योंकि भाई साहब सौ, सौ पर किसका सिलेक्शन होगा, आप खुद सोचिए कहाँ तक लेंगे सौ वाले। सौ वाले तो उसमें कम से कम अगर मान के चलो हज़ार बच्चे भी सौ वाले निकल ही आए तो उनका कहाँ सिलेक्शन होगा भाई, खुद सोचो। हज़ार बच्चे नहीं, कम से कम दस हज़ार बच्चे निकलेंगे और ज़्यादा निकलेंगे कम से कम, ये समझिए पचास हज़ार बच्चे निकलेंगे सौ, जिनके सौ नंबर आएंगे। एक सौ दस प्लस वाले कम से भी कम दोस्तों मान के चलो अगर दो हज़ार या ढाई हज़ार बच्चे भी निकले तब भी दोस्तों वो कहाँ जाएंगे, सिलेक्शन तो उनका ही होगा ना जो एक सौ पंद्रह एक सौ बीस के आसपास आएंगे। तो खुद सोचिए। तो भाई साहब इसमें इतना जहरीला Comptision हो गया है कि अगर आप
इसको मजे में ले रहे हैं तो आप तो भूल जाइए कि ये आपकी वैके-, आपके बस, बस की बात नहीं है। रियल बता रहा हूँ मैं, मजाक नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि इसमें Comptision उस लेवल तक आ चुका है दोस्तों। मैं नहीं डरा रहा हूँ ना किसी को कुछ बता रहा हूँ, सिर्फ जेन्युइन बात बता रहा हूँ। डरने वाली कोई बात ही नहीं है, ना मैं किसी को डरा रहा हूँ ना मैं किसी को डिमोटिवेट कर रहा हूँ। सिंपल सी बात है, आप खुद सोचिए, अगर आप और लोगों की तरह मेहनत नहीं करेंगे तो आपका कैसे सिलेक्शन हो जाएगा। एक सीट पर 3400 प्लस उम्मीदवार आ रहे हैं, 15 लाख फॉर्म आ चुके हैं, चार सौ बावन टोटल वैकेंसी है। तो अगर आप तैयारी नहीं करेंगे तो कहाँ सिलेक्शन हो जाएगा। मैं ये नहीं बोल रहा कि नामुमकिन है, मुमकिन है। चार सौ बावन वैकेंसी, अगर एक वैकेंसी होती तब, तब भी दोस्तों मुमकिन था, नामुमकिन नहीं था, क्योंकि है वैकेंसी। और जब ए आई, ए I R one आता है तो वो भी तो सिलेक्शन लेता है। तो ऐसी बात नहीं है, आप इसमें टॉपर भी, इसमें उनका सिलेक्शन होगा जो दिन रात अच्छे से बहुत ज़्यादा सीरियस होकर पढ़ाई कर रहे हैं। ठीक है मेरे भाई, तो आराम से तैयारी कर लीजिए। हो, हो भी ये भी सकता है कि वैकेंसी इंक्रीज भी हो जाए, क्योंकि एसएससी जीडी में ये देखा गया कि एग्जाम के बाद भी वैकेंसी इंक्रीज हुई है। ऐसा नहीं है कि एग्जाम से पहले होती है, एग्जाम के बाद भी हो जाती है। ठीक है, तो बस आप एग्जाम दीजिए। आ, हो सकता है वैकेंसी ये चार सौ बावन जो है चार हज़ार भी हो जाए, या दोस्तों और ज़्यादा भी हो सकती है। ठीक है, तो बस उम्मीद पर दुनिया टिकी है और उम्मीद मत छोड़िए भाई साहब। और जो आपने यहाँ पर जो है अपने लिए जितना भी संघर्ष किया है उसको अब ये जो टाइम चल रहा है, नवंबर का महीना बीच में एक महीना आपके एग्जाम को रह गया है, इसमें दोस्तों इतना ज़बरदस्त तैयार कीजिए ताकि आपका जो स्कोर है वो दोस्तों जो नहीं बढ़ रहा है वो बढ़ जाए। ठीक है, उसके लिए मैं आपको लगातार गाइड भी कर रहा हूँ किस तरीके से आपको तैयारी करनी चाहिए। पीडीएफ वगैरह भी प्रोवाइड करा रहा हूँ मैं आप सभी को, वहाँ से भी आप तैयारी कर पाएंगे और अच्छे से आपकी तैयारी हो पाएगी वहाँ से। तो I think आप सभी सारी बातें समझ चुके हैं। तो मेरे आज के इस वीडियो में इतना ही मतलब था, बस आप सभी को एक मो-, मोटिवेशन देना था, डीमोटिवेशन देने का मेरा मतलब नहीं था, ताकि आप तैयारी करें, Comptision देख के आप तैयारी करें। और जिस तरीके से 15 लाख की संख्या पहुंच चुकी है फॉर्म की, आने वाले टाइम में दोस्तों Comptision और भी बढ़ सकता है भाई। ये इसलिए पहुंची है क्योंकि देखो वैकेंसी तो वैसे कम है, ठीक है, अभी कांस्टेबल का डाटा तो आया नहीं है, I think उसमें भी दोस्तों कम से भी कम मेरे हिसाब से आ, कम से कम 30 लाख फॉर्म तो कम से कम भरे भी गए होंगे, उसमें भी 25 से 30 लाख के बीच में फॉर्म उसमें भी भरे गए होंगे, क्योंकि वो भी एक अच्छी वैकेंसी है कांस्टेबल की। क्योंकि हर किसी के पास दोस्तों आ, जो डिग्री नहीं होती है, बहुत सारे बच्चे टेंथ पास है, टेंथ पास वाले तो और ज़्यादा भी हो सकते हैं मेरे हिसाब से 30 से 35 लाख के बीच में ये आपको फॉर्म की संख्या देखने को मिल सकती है। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।